श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हम हैं कुबेरेश्वर धाम मंदिर में और आज है सत्रह मई, सत्रह मई यानी प्रदोष का दिन है और आज हम कुबेरेश्वर धाम पहुँचे हैं। यहाँ पर आज live रुद्राक्ष बांटते हुए दिखाएंगे। यहाँ पर live रुद्राक्ष बांटना शुरू हो चुके हैं। आप भी भक्तगण यहाँ पर आ सकते हैं और रुद्राक्ष पा सकते हैं। जो भी लोग रुद्राक्ष लेना चाहते हैं वे जल्दी से जल्दी आइए और रुद्राक्ष लेकर जाइए, क्योंकि रुद्राक्ष महोत्सव में रुद्राक्ष नहीं मिल पाया था, इसी कारण रुद्राक्ष गुरुजी के आदेश द्वारा अब बांटे जा रहे हैं। रुद्राक्ष मिलना शुरू हो गए हैं। यहाँ पर पूर्ण व्यवस्थाएं कर दी गई हैं, अलग-अलग काउंटर बना दिए गए हैं। जो भी लोग यहाँ पर भक्तगण आते हैं तुरंत ही रुद्राक्ष उन्हें मिल जाता है। अलग-अलग लाइनों में खड़ा होकर के आपको रुद्राक्ष मिल जाएगा और यहाँ पर आप सुबह से ही आ सकते हैं। सुबह सात आठ बजे से आ जाइएगा और लाइन बनाकर बैठ जाइएगा। इसके बाद आपको रुद्राक्ष मिलते चले जाएंगे, आप ले जाइए। ऐसा यहाँ पर व्यवस्थाएं काफ़ी अच्छी कर दी गई हैं और यहाँ पर टेंट भी लगाए जा रहे हैं जिससे लोगों को छांव मिल सके। कोई भी व्यक्ति अगर तेज़ धूप में आ रहा है तो उसे राहत मिल सके, छांव मिल सके। यहाँ पर पानी की व्यवस्थाएं भी हैं ताकि गर्मी के मौसम में लोगों को पानी की दिक्कत ना जाए। आप देख सकते हैं काफ़ी लोग यहाँ पर आ रहे हैं, काफ़ी संख्या में यहाँ पर लोग पहुँच रहे हैं रुद्राक्ष प्राप्त करने के लिए। जो भी व्यक्ति बीमार है उन्हें रुद्राक्ष का जल जरूर पिलाएं। जो भी व्यक्ति अगर आपके घर के आसपास कोई दिखता है जो बीमार है, कुबेरेश्वर धाम के रुद्राक्ष का जल अवश्य पिलाएं उन्हें, जिससे कि वे स्वस्थ हो जाएं। जो भी व्यक्ति बीमार है उन्हें यही सलाह दें कि आप कुबेरेश्वर धाम जाकर के रुद्राक्ष ले आइए। अगर वह आने में सक्षम नहीं है तो आपके पास जो रुद्राक्ष है उसका जल आप उन्हें दे सकते हैं। दर्शकों, यहाँ पर हम और भी चीज़ों के दर्शन करवा रहे हैं। यह है गौशाला। गौशाला काफ़ी बड़ी है। यहाँ पर आप अपने हिसाब से यहाँ पर गायों के लिए खाने का भोजन, चारा वगैरह आदि चीज़ें ला सकते हैं और गायों को दान कर सकते हैं, खिला सकते हैं अपने स्वेच्छा से। यहाँ पर बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपके लिए बहुत ही लाभप्रद हैं। गायों को दान करना बहुत ही पुण्यदायी माना जाता है। तो दर्शकों, अगर आप भी रुद्राक्ष प्राप्त करना चाहते हैं तो शीघ्र अतिशीघ्र आ जाइएगा रुद्राक्ष लेने के लिए कुबेरेश्वर धाम में, क्योंकि यहाँ पर रुद्राक्ष वितरण शुरू हो चुके हैं और रुद्राक्ष वितरण अब न जाने कब होंगे इसके बाद, इसलिए आप रुद्राक्ष प्राप्त कर लीजिएगा। जो भी व्यक्ति रुद्राक्ष के लिए काफ़ी समय से प्रयास कर रहे थे रुद्राक्ष उन्हें मिल जाए, तो अब मौका है, आप आकर के रुद्राक्ष प्राप्त कर सकते हैं। अब इसके बाद ना जाने कब मौका आएगा।
शायद रुद्राक्ष मिलेंगे भी कि नहीं मिलेंगे यह तो नहीं जानते, लेकिन इस समय रुद्राक्ष वितरण शुरू हो चुके हैं। इसलिए हमने अपने चैनल के माध्यम से आपको सूचना पहुंचाई है कि आप तुरंत रुद्राक्ष प्राप्त करने के लिए सीहोर कुबेरेश्वर धाम के लिए रवाना हो जाइए। यहाँ पर कोई भी आधार कार्ड या कोई आईडी कार्ड की ज़रूरत नहीं है। आप आइए और रुद्राक्ष लेकर जाइए। जो भी व्यक्ति रुद्राक्ष लेने आ रहे हैं वे ध्यान रखें कि तेज़ धूप में ना आए, सुबह या शाम के समय आए, जिससे कि कोई बीमार ना पड़ सके। जो भी व्यक्ति यहाँ पर आ रहे हैं पूरी शांतिपूर्वक आए, लड़ाई झगड़े बिल्कुल ना करें, क्योंकि भीड़ काफ़ी होने के कारण थोड़ा समय तो लग जाता है, लाइन में लगना पड़ता है, फिर ही आपको रुद्राक्ष प्राप्त होगा। तो निश्चित होकर के आप आइएगा और बूढ़े व्यक्ति यहाँ पर ना आए तो अच्छा है, क्योंकि तेज धूप है, गर्मी का मौसम है, ठंडी या बारिश का मौसम होता तो आप आ सकते थे। जो भी व्यक्ति अगर बीमार रहते हैं उन्हें स्वयं ना लेकर आएँ, क्योंकि गर्मी पड़ रही है। जो भी घर के सदस्य हैं आप एक सदस्य को भेज दीजिए, वे रुद्राक्ष लेकर के चले जाएंगे। दर्शकों, यहाँ पर देख सकते हैं आप, भीड़ काफ़ी बढ़ती जा रही है। अभी तो स्टार्टिंग है, हम सुबह सुबह सात बजे पहुंच चुके हैं, इसलिए सुबह का समय है और सुबह का समय आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा भीड़ हो चुकी है। दोपहर तक तो बहुत ही ज़्यादा भीड़ होने लगेगी। तो दर्शकों, आप लोग यहाँ पहुँचे तो सुबह से जल्दी निकलें घर से, ताकि आप सही समय पर पहुंच पाएँ। रुद्राक्ष वितरण के लिए यहाँ पर अलग-अलग काउंटर बना दिए गए हैं, जिससे कि आपको रुद्राक्ष जल्दी प्राप्त हो और कोई असुविधा ना हो। छोटे बच्चों को लेकर ज़्यादातर यहाँ पर महिलाएं ना आएँ, क्योंकि गर्मी का मौसम है। आप समझ सकते हैं, लू तेज धूप के कारण आपको बीमार भी होना पड़ सकता है। तो छोटे बच्चों को बिल्कुल ना लाएं, छोटे बच्चे नाजुक होते हैं, उन्हें आप घर पर ही रखें, छोटे बच्चों को बिल्कुल भी ना लाएं। दर्शकों, यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी भीड़ हो रही है और यहाँ पर गुरुजी ने आदेश दिया है कि रुद्राक्ष वितरण शुरू कर दिया जाए, क्योंकि रुद्राक्ष वितरण काफ़ी समय से टल रहा था, जिसके कारण लोग रुद्राक्ष प्राप्त करने के लिए काफ़ी उत्सुक थे। आज वो समय आ चुका है, आप भी आइए और रुद्राक्ष प्राप्त कीजिए। दर्शकों, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। हमारे द्वारा यहाँ पर जो भी जानकारी बताई जाती है पूज्य गुरु pandit pradeep ji mishra द्वारा बताई जाती हैं। कई उपाय भी बताए जाते हैं जो आपके जीवन में आ रही समस्याओं का समाधान के लिए होते हैं। गुरु जी द्वारा बताए गए उपाय हम अपने चैनल पर डालते हैं, उन्हें भी अवश्य सुनिएगा। उपाय को विधि पूर्वक करके भी दिखाते हैं। अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर देखेंगे तो आपको बहुत सारे उपाय मिल जाएंगे। दर्शकों, मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।